भवानी देगी सई को बहुत बड़ा ओफर क्या सई करेगी एक्सेप्ट हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं फिल्म बीट और मैं हूँ आपके साथ शिल्पी मैं सेरिल गुम है किसी के प्यार में की कहानी बहुत ही जादा पलटने वाली है जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से भवानी जो है वो सई को एक ऐसा ओफर देने वाली है जिसके बाद फैंस जो है वो बहुत ही जादा खुश हो जाएंगे क्योंकि अब ऐसा लग रहा है सई की जल्दी चवान परिवार में सभी के साथ एंट्री होने वाली है लेकिन वहीं पर खड़े पाकी विराट क्या करने वाले हैं क्योंकि पाकी तो बिल्कुल भी नहीं चाहेगी कि सई जो है चवान निवास में आई अब ऐसे में और क्या क्या होगा तो चलिए बताते हैं मैं सील के आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे किस तरह से सही जो है लॉयर को लेके पहुँच चुकी है चववान परिवार और जैसे ही लॉयर को लेके वो पहुची है पूरा परिवार जो है सही को देख रहा है अब जहां सई ने इतनी बड़ी बातें बोली है तो पाकी का छेरा तो देखने लायक है वहीं विराट का मूँ जो है वो खुला का खुला रहा गया वहीं बात करने भवानी की तो भवानी भी जिस तरह से सई को देख रही है क्योंकि उसके मन में ये डर है कि लो भई अब तो विरायक चला जाएगा यानि कि इस परिवार का वारिस उससे छिंजाएगा अब ऐसे में सई जो है वो वहां से ये सारी बाते कहके चली जाती है लेकिन सई की ये बाते जो है चवान परिवार के हर एक मेंबर को शौक्ड कर देती है आप देखेंगे किस तरह सई जो है वो बहुत ही जादा गुसे में ये सारी बाते कहती है और कहती है मैं मेरा बेटा तुम लोगों से वापस दे कर रहूंगी और पाकी विराड जो है साथ में खड़े हैं तो वहीं आप देखेंगे किस तरह से भवानी जो है इस बीच में बड़ा गेम खेल जाएगी और भवानी जो है वो सई का सब के सामने हाथ पकड़ लेगी और उसे रोकने की कोशिश करेगी वो कहेगी अरे नहीं तू ऐसा मत कर आखिरकार विनायत के साथ साथ सबी जो है वो इसी घर की वारिस है हमारे घर के वारिस को हमसे मच्छी ये बातें जो हैं भवाणी सई से कहने वाली है और वो ये भी कहेगी कि तू अपनी बच्ची यानि सवी को लेकर इस घर में आजा लेकिन देखना इंटरस्टिंग होने वाला है क्या सई जो है भवानी का ये बड़ा ओफर एक्सेप्ट करने वाली है मैं बात करें पाकी और विराट की तो वो लोग भी कितने चालबाज हैं या आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं वह लोग भी नहींजाएंगे कि सही बाहर इатल में इतना बड़ा ओफर रखेगी फिर आप ये भी देखेंगे किस तरह से सई जो है पूरे परिवार की ओर देखे जा रही है लेकिन देखना बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है कि सई जो है भवानी के इस ओफर का क्या जवाब देती है साथ ही क्या विराड पाकी इस बात के लिए मान जाएंगे और क्या भवानी का रवया जो है वो सई के लिए सच में बदल जाएगा या इसके पीछे भी भवानी का कोई बड़ा मकसद है वैल आपको क्या लगता है कि क्या सई जो है उसे ओफर एकसेप्ट करना चाहिए कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही टीवी और बॉलिवुट की तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजए अगर आप इस वीडियो हमारा फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी फॉलो कर लेगे